मध्यप्रदेश में आगर मालवा नाम का एक जिला है। वहाँ के न्यायालय में सन 1932 ई में जयनारायण शर्मा नाम के वकील थे। उन्हें लोग आदर से बापजी कहते थे। वकील साहब बड़े ही धार्मिक स्वभाव के थे और रोज प्रातःकाल उठकर स्नान करने के बाद स्थानीय बैजनाथ मंदिर में जाकर बड़ी देर तक पूजा व ध्यान करते थे। इसके बाद वे वहीं से सीधे कचहरी जाते थे। घटना के दिन बापजी का मन ध्यान में इतना लीन हो गया कि उन्हें समय का कोई ध्यान ही नहीं रहा। जब उनका ध्यान टूटा तब वे ये देखकर सन्न रह गए कि दिन के तीन बज गए थे। वे परेशान हो गए, क्योंकि उस दिन उनका एक बहुत जरूरी केस बहस में लगा था और संबंधित जज बहुत ही कठोर स्वभाव का था। इस बात की पूरी संभावना थी कि उनके मुवक्किल का नुकसान हो गया हो। ये बातें सोचते हुए बापजी न्यायालय पहुँचे और जज साहब से मिलकर निवेदन किया कि यदि उस केस में निर्णय न हुआ हो तो बहस के लिए अगली तारीख दे दें। जज साहब ने आश्चर्य से कहा, यह क्या कह रहे हैं? सुबह आपने इतनी अच्छी बहस की, मैंने आपके पक्ष में निर्णय भी दे दिया और अब आप बहस के लिए समय ले रहे हैं। जब बापजी ने कहा कि मैं तो था ही नहीं, तब जज साहब ने फाइल मंगवाकर उन्हें दिखाई। देखकर वो सन्न रह गए कि उनके हस्ताक्षर भी उस फाइल पर बने थे। न्यायालय के कर्मचारियों, साथ ही वकीलों और स्वयं मुवक्किल ने भी बताया कि आप सुबह सुबह ही न्यायालय आ गए थे और अभी थोड़ी देर पहले ही आप यहाँ से निकले हैं। बापजी की समझ में आ गया कि उनके रूप में कौन आया था। उन्होंने उसी दिन संन्यास ले लिया और फिर कभी न्यायालय या अपने घर नहीं आए। इस घटना की चर्चा अभी भी आगर मालवा के निवासियों और विशेष रूप से वकीलों तथा न्यायालय से संबंध रखने वाले लोगों में होती है। न्यायालय परिसर में बापजी की प्रतिमा स्थापित की गई है। न्यायालय के उस कक्ष में बापजी का चित्र अभी भी लगा हुआ है जिसमें कभी भगवान बापजी का वेश धरकर आए थे। यही नहीं, लोग उस फाइल की प्रतिलिपि कर राकर ले जाते हैं जिसमें बापजी के रूप में आए भगवान ने हस्ताक्षर किए थे और उसकी पूजा करते हैं।